मंगल धिलोन चैनल एक ऐसा चैनल जो आपका जीवन बदल सकता है जैसे अब तक बहुतों का जीवन बदल चुका है मंगल धिलोन चैनल नमस्कार आदाब सस्रियकाल तन गुरु नानक तन रंकार तन गुरु रामदाद जी महराज, तन गुरु गुबिन सिंग जी महराज, तन स्री गुरु रन सहब जी महराज, तन बाबा शिरी चन जी महराज, तन गुरु पिता उंकारा जी महराज, धन सभी धर्मों के संत, महापुरुष, अवतार, पेर, प्रेगंबर और प्रॉफिट साहिबान, गुरू प्रेमियो, श्री अर्मंदर साहिव इखे एक दिन, प्रकाश तों प्रकाश तक, दर्बार साहब की चौबीस घंडे की पावन मरियादा के बारे में हमारी एक फिल्म, जो हमने सलसला शुरू किया, जो इश्वर ने सेवा लेने शुरू कि, उश रंकला मे तो दूसरी फिल्म थी, मैंने पहले भी जब उसका ट्रेलर इंट्रोड्यूस किया, तो उसकी ब्रीफ इंट्रोडक्शन में मैंने कहा था, कि मैंने नहीं बनाई हैं, मुझसे बनवाई गई हैं, इस फिल्म को भी आप देखेंगे, हम आपको दिखाने जा रहे हैं, फाइनली सब्टाइट्लिंग कर रहे थे, इच्चाती कि जो लोग पंजाबी नहीं समझते हैं, और विदेश में खास करके, जो वहां की नई जनरेशन है, उनको पंजाबी में थोड़ी दिक्कत होती है, तो इंग्लिश में हो समझ सकते हैं, तो सब्टाइट्लिंग में टाइम लग रहा था, जो इच्चाती ने करपा करके मुकमल करवा दिया, ये मेरी तुछ बुद्धी के मुताविक बड़ी विलक्षन फिल्म है, उस वक्त दरबार साहब की 24 घंटे की पावन मर्यादा के बारे में ये पहली फिल्म थी, इस तरह से बनी, इश्वर जानते हैं, उन्होंने खुद बनवाई, 24 घंटे की मर्यादा आप डेड़ घंटे में देखेंगे, लेकिन आपको ये पता नहीं चलेगा कि बीच में से कुछ काटा गया है, ऐसी इश्वर ने करपा करके ये फिल्म बनवाई, किर्तन भी बहुत थी अच्छा, खास करके जो शबद, हम लोग जब इसका शोज करते थे, तो उसमें हमने दो पार्ट्स में रखा हुआ था इसको, कुमिजाते हम लोग गुर्दार साहिब में दिखाते थे, तो गुर्दार साहिबान में डिर गंटा, क्योंकि पहले इंट्रोड़क्शन होत करते थे, और उसमें इंट्रोड में एक शबद जहां पर आके इंट्रोड हुआ, भाई साब जी सिंगलाडी जी का गाया हुआ था, मतलब ये इश्वरी रंग बनाते हैं, विसर नहीं प्रवदीन द्याला, तेरी शर्ण पूरण करपाला, और क्या उन्होंने कंपोजिशन बनाई है, तो अब मुझे क्योंकि इंट्रोड हम लोग करते थे, तो मुझे दुबारा उस शबद को, तो मुझे इतना अच्छा लगता था, मैं बहुत वहरागी में आ जाता था, आज मी मैं उसको सुन रहा था, तो बहुत वहरागी में आ गया, तो जो चेहरे मिले, मैं क करी बार बंबे से आया, कुछ सिंग साहबान मुझे से पूछते रहते थे, कि आपकी वो फिल्म उकंबल नहीं हुए अभी तक, तो मैंने का मैं कुछ चेहरे डूंड रहा हूँ, कुछ ऐसे चेहरे, जिसे लोग महा आते हैं, कुछ धन्यवाद करने आता है, बहुत सारी ल सिरी गुर्गन साहब जी महाराज से, आकाल पुर्ष से, हरी से, नारायन से, अल्ला वाहिगरू गौड से, तो मुझे कुछ ऐसे चेहरे, जिनको किसी की परवा नहीं है, वो वहाँ आये हैं, बापु से बात करने आये हैं, बापु बिन बोले सब को जानते हैं, तो वो चे मेरे ढूंडने के लिए मैं कई बार आया, सारा सरा दिन मैं बैठा रहता था कैमरा लेके, मतलब इश्वर्ण ने मुझे सिखा दिया, मैं खुद ही कैमरा ऑपरेट करने लग जया था, तो पीछे की तरफ, हर की पौड़ी की तरफ से, मैं बैठता था गरंती सिंग के पीछ कि ऐसे कुछ चेहरे लाएं, मुझे लगता था कुछ मिसिंग है इसमें, ऐसी भावना वाले लोग आते हैं वहां लेकिन हम उनको कैप्शर नहीं कर पाएं, तो मैं उमीद करता हूं कि ये, जैसे जब मैं इसको दिखाने के लिए लेके गया, तो मुझे कहीं ने कि ये था क कि लोग चाहते हैं डायलोग वाली फिल्म, ड्रामे वाली फिल्म, और ये डाकुमेंटरी है और दरबार साब की 24 गंटे की मरियादा के बार में, ऐसा मुझे एक अन्गो भी हुआ, वहां बाबा मकरणशाल लवाना जी का गुरद्वारा साहिब है, नियोक में, तो वहां क सिंग जी मेरे साथ थे, वो भी हरान हुए कि वो कितनी बत्तमीज से बात कर रहा था, कि यह कोई फिल्म, पंजाबी ही बोला था कि यह कोई फिल्म होती है, यह एक बड़ी दिक्कत है, कि हम को वो जो नफासत है, डिसकवरी पे, नैशनल जिग्राफिक पे कैसे कैसी डाकु मैं लोगों से कहता था कि दर्बार साहब की 24 घंटे की मरियादा के बारे में जानना हर एक के लिए, हर सिक के लिए कितना जरूरी है, मेरी तुछ बड़ी के मताबिक हर सिक के लिए दर्बार साहब की 24 घंटे की मरियादा के बारे में जानना उतना ही जानना ही जानना ही जा दिनोरा पीड़ता नहीं गूमेगा लिकिन उसको एक confidence होता है कि मुझे मालूम है मेरे पिता कौन है मेरे पिता का नाम क्या है और अगर आपको यह मालूम ना हो कि यह आपका सरवोच स्थान है अध्यात्मिक स्थान है आपका मक्का है और आपको वहां कि 24 गंटे की मर्यादा के बारे में मालूम ही नहीं है बस basic चीज़े मालूम है तो मैं वहां संगत से कहता था ताकि लोग ध्यान से देखें क्योंकि जब तक लोगों को आदद पड़े हुई है drama, action, dialogues, kalpnik situations की तो मैं काफी मुश्कलों का सामना करके बनाता था और काफी मुश्कलों का सामना करके दिखाता था, गूर्दवारों में दिख्कत आती थी क्योंकि संडे संडे ही होता वहां विदेश में और फिर किरतन वाले लोग आ जाते थे, कता करने वाले लोग आते थे, कविश्यर आते थे, टाड़ी जथे आते थे 20 उन सब को टाइम लेना होता था और संगत वही है त सबके टाइमिंग फिक्स होती है, उसने किसी को पिक करना है, किने कहीं वहाँ पहुंचना है, कहीं पहुंचना है, तो बड़ा चैलेंजिंग होता था उन लोगों को रोक पाना, अब उनकी भी मजबूरी थी, तो अपना प्रोग्राम बना के आएं, तो इनको चाहिए होता थ ठीक है किर्तन का बड़ा मातो है, कथा का बड़ा मातो है, तो आप हमेशा किर्तन और कथा करते हैं, रागी, धाडी, सिंग्मारी लगे रहते हैं, लेकिन ये फिल्म जो संगत देखे, जो दुरलब है, जो किसी ने पहले बनाई नहीं, उसको दिखाएं, और उस में दिखा दें, सारे ग्यारा से एक तक दिखा दें, तो संगत अनंदले, लेकिन ऐसा नहीं होता था, फिर गुर्द्वारा साहिब में प्रॉब्लम होती, लाइट की, दिन में दिखानी होती थी, तो अंधेरा के से किया जा, उसके लिए हम बड़ा संगर्श करते थे, फि उसके लिए अलग पिंज लेके आओ, कोई अम्प्लिफार अलग है, उसमें जो सॉकेट्स हैं हैं, सिस्टम हैं, जो पिंज हैं, जैक अलग हैं, मतलब पहली बात तो गुर्द्वारे वाले जल्दी राजी नहीं होते थे, सब लोग तो राजी नहीं होते थे, कुछ लोग आगवाते थे, फोन करवाते थे, कुछ लोग शोज करवा लेते थे, लेकिन पैसे देने से मुकर जाते थे, ये एक अलग सिलसला है, मैं शेर करूँगा, मेरी जो यात्राएं हैं, कहां कहां कौन सी कमेटी में किस तरह के लोग मिले, कहां किस से हौसला मिला, और कहां किन ल परकाश तों परकाश तक यह 24 घंटे की मरियादा है मैंने पहले जिकर किया था जब सिंग साहिबान ने अपरूवल के लिए इसको देखा तो उन्होंने मेरा धन्यवाद किया कि आपकी बतौलत हमने आज 24 घंटे की मरियादा देख ली वरना हमने भी आज तक देखी नहीं थ और यह सत है कोई भी आदमी वहाँ 24 घंटे मौजूद रहके और अगर मान लिजी आप मौजूद रहेंगे भी तो आप अंदर होंगे एक वक्त में उस वक्त बाहर क्या हो रहा आपको मालूम नहीं जब आप बाहर होंगे अकालतक साहिब में कुठा साहिब में या बेर साह कारी इश्वर ने दया करके मुझसे ये पिक्चराइज करवाई ये फिल्म बनवाई और जिन पर कृपा है उन्होंने बहुत आनंद लिया बहुत सा रहा और मैंने ये जिक्र किया था रभ भगवान से मेरी बाते में नियॉक के गुर्द्वारा साहब में संगत का जो एट अगर तो आपके पास टाइम है आप देखेंगे डिड़ गंटा तब तो मैं दिखाता हूं वर्दा मैं चलता हूं मैं अपमान नहीं करवाँगा अपनी विरासत का मैं इतना एजिटेटेड था और फ्रस्टेटेड था लोगों के एटिट्यूट से और गुर्द्वारा कमेटिव के एटिट्यूट से सब के नहीं ज़्यादा तरके कि मुझे लगता था बंद करूं हमारे मित्र बलवन सिंग जी में कहते रहते थे वो मेरी मदद करते थे तो वो कहते रहते कि बंद करिए आप इसको कोई और फिल्म बनाते हैं जो इन लोगों को पसंद आती है वैसी फिल्म में बनाएंगे सिने माहल में तो उसी शाम जब हम खत्म होई लोगों ने कहा नहीं दिखाई दिखाई हम देखेंगे तो अभी एंटाइटल चल रहे थे और कैसे एक बज़र्ग अमरत धारी बुर्सिक थे वो सफे दाड़ी थे उनकी उनने आके मेरे पाउं पकड़ लिया निरी में रोने लग गए कि मुझसे वादा करो कि आप ये बंद नहीं करोगे ये लोग तो मूर्ख हैं अग्यानी हमको आपकी जरूरत है मैंने बड़ी मुझकल से अपने पाउंच उड़ाय और उन्हें वादा लिया मुझसे कि आप कभी ऐसी बात नहीं करों कि मैं छोड़ दूँगा इनको मालूम ही नहीं कि तुम क्य करते गूम रहे हो कैसी सिवा कर रहे हो ये तो ना समझ लोग हैं तो मुझे लगा गुरू का इशारा था गुरू किसने किसी रूप में मुझे फिर से चार्ज करते थे होसला देते थे कि मैं तरह साथ हूं आगे चल तो ये जर्णी चलती रही और हमने 8-10 फिल्में बनाई इसके इंड में हम लोगों ने उन लोगों का धनवाद की अकनॉलिजमेंट्स हैं बहुत सारे नाम आएंगी बहुत सारे गुरूदरा सायव उनकी कमेटी हैं लग सकता है लोगों को मैं ये अहतियातन कह रहा हूं कि भाई मंगल धिल्नों तो बहुत पैसा ही कठा कर लिया ह होगा लेकिन ऐसा नहीं हो पाया बदकस्मती से जो भी थोड़ा बहुत ही कठा हुआ अगर उस लेवल पे पैसा ही कठा हो जाता तो पर निशित रूप से मैं साका सरहंद बनाता सिक्की महान बनाता बहुत सारी फिल्में बनाने की इच्छा थी सिक्की थिहास को लेकि घु 12 से 3D में बनाता बड़ी खाहिशें थी लेकिन ऐसा नहीं हो पाया इश्वर की मर्जी तो जो भी फंड रेज हुआ उसी से मैंने यह आर दस फिल्में बनाई किसी को यह न लगे कि भाई पता नहीं कितना पैसा आया होगा इसके पास जिसके घर में रहा जो मुझे गाड़ी में लेके गया जिसने किसी गुर्दवारे में शो करवाया मेरी मदद की उन सब के नाम दी हैं मैंने जो लोग कमेटी में थे तो अब एक का नाम दो तो दूसरे नाराज हो जाते हैं तो इसलिए बहुत सारे नाम नजर आएंगे लेकिन उनमेंसे कुछ कुछ लोग जो हमारे प्रमोटर्स बने और कुछ लोग जैसे बलवन सिंग्जी हैं तो इतो मेरे साथ दो दो महीने लगवाते थे अपने खर्चे पर इनके घर में रहता था मैं तो बहुत सारे गुर्दवारा जो साहबान हैं उनकी कमेटियों के हमने नाम दिये लेकिन उ हो सकता है इससे इनको कुछ सूग जाए तो एंड में हमने दिये हैं अन सब के जिन लोगों ने समय दिया मुझे होसला दिया मुझे लेके घूमें या अपने घर में रहने को जगा दी मुझे खाना के लाया या गुर्दवा साहब मैं जब शो वहां टाइम की बड़ी किल् कई बार मुझे फ्लाइट लेनी पड़ी कई बार मुझे बस से जाना पड़ा ट्रेन से जाना पड़ा और अक्सर कोई ने कोई मिल जाता था जो मुझे लेके ट्रेवल करता था छोड़ के आता था अगर डिस्टेंस बहुत जादा लंबा नहीं होता था तो उन सब का मैं आ दूसरी बार दिया और शायद दो या तीन लोगों जन्हों तीन बार दिया होगा अनिता जातर लोगों ने एक बार ही ज़िए मैं खालसा फिल्म लेके गया था तब जोश था लोगों में और उसकी परविस्ट्री बहुत थी और पहली अतिहास एक फिल्म थी वो तो संक्तु रह गया और जब मैं चौथी फिल्म लेके गया गुर्बानी दे कौतक चौदा साल बाद तो आल्मोस्ट दस पंद्रा परसेंट ही जोश था निरासा जनक था मामला इश भला करें उसके बहुत से कार हो सकते हैं लेकिन सब उस मालिक के होकुम में है तो ये एक बहुत ही आप लोंक भी आएगा तो देखिए श्री हर्मंदर साहे विखे एक दिन प्रकाश्तों प्रकाश तक एक दस्तावेजी फिल्म श्री हर्मंदर साहे विखे एक दिन यूखे अमेरिका ते केनेडा दी द्यालू संगत अते कुछ गुरू करांदियां सूजवान कमेठियां वल्लों मिली आर्थिक पेटा दी मदद नाड बनाई गई है असी उना सारे जागरू, दूर्दर्शी अते जम्मेदार सजना दे नाड नाड उना सारे गुरू करांदियां सुचेत कमेठियां दे बेहद दनवादियां जिनने सानों अपनी समरत्था मुटाबक आर्थिक सहयोग दे के साड़ी होसला फजाई कीती अते जिस दे नतीजे वजों असी अपनी ये दूसरी फिल्म बनाके साड़ी कौम दी सिवा वेच इसनों पेश करन दा ए मौका हासल कर सके इस फिल्म दी कौल अवदी तकरीबन एक केंटाप ती मिनट है अते इस दस्तावेजी फिल्म दा मकसद आम बंबया फिल्मा वांग किसे दा मन्रणजन करना बिल्कुल नहीं सगों साड़े महान इत्यासक विरसे नों शर्दांजली दिन दिया होया शरी हर्मंदर सहे विखे निवाई जानवाली चौवी केंटेदी पावन मर्यादा नों सारी मानोता नाल सांजा करना है करना है कर दो कर दो एक कोंकार सतना करता फुर्क निर्पॉर्क निर्वेर पकाल मूरत अजुनी सेभन गुर्परसाद वाहिगरुजी का खालसा वाहिगरुजी की फते इस महान पावनस्थान दियां कुछ दुरलव विलक्रंतावां बारे संखेप वेच कुछ ज्ञान प्राप्त करना वी अपने दिल दिमाग ते रून रोशन कर लेंड वास्ते तुर्दर गाहों मिलन वाली किसे रोहानी खुराक नाड़ों काट नहीं होवेगा इतिहासिक तथा मुताबक स्री गुरु अमरदास जी दी दित्ती होई हिदायत अनुसार स्री गुरु रामदास जी ने अमरत सरोवर दी कार सेवा शुरू करवाई सी अते पाजवी पात्षाही श्री गुरु अर्जन देव जी ने अम्रत सरोवर नो मुकम्मल करवाओं दे नाल नाल श्री हर्मंदर साहब दी स्थापना करकी इस वेच श्री गुरु ग्रंद साहब दा प्रकाश करवाया सी इस दुनिया वेच प्रिचलत होड़न बहुत सारे तार्मिक तीर्थ स्थाना दी तुलना वेच श्री हर्मंदर साहिब आपने आप वेच हर पक्खों इस संसार दे सब्तों नवेकले ते विलखण अध्यात्मक स्थान कहे जा सकते हन अते सिखांदा ए महान पेर नासरोत मानवता देति हास वेच मानवता वाद दी सब्तों वड़ी अते सर्वुत्तम मिसाल है क्योंके स्री गुरु अर्जन देव जी ने स्री हर्मंदर साहिब दी नीन दी पहली इत एक मुसल्मान संत साइमिया मीर तो रखवाई सी जो कि आपने आप वेच एक अजेही विलखन सच्चाई है जैस दी मिसाल दुनिया दे अजेहे किसे वी होर पावंतार मेक स्थान विखे नहीं पाई जा सकती स्री हर्मंदर साहिव इखे बने होई चार दर्वाजे हिंदू, मुसल्मान, सिक ते एसाई इना चोहां तर्मा समेथ सारी मानवतानू बराबर्दा दर्जा देन दे प्रती खन इस प्रतक सच्चाई दी तुल्ना, शाय दी किसे होर कौम दे, किसे इस पदर दे तार्मेक स्थान नाल कीती जा सके इना ही नहीं, गुरू कर विखे विनमरतानू सब तो उच्चा दर्जा देन दे मकसद नाल, स्री गुरू अर्जन देव जी ने, स्री हर्मंदर साहेब दत्तल, इस महान पवित्र स्थान दे, आस पास दी आबादी वाले स्थान तो, नीवा रखन ले, इस नीवे स्थान न अजेही निवेकली मिसाल वी, सारी दुनिया विच, किसे होर अजेहे तार्मिक स्थान विखे मिलनी, तकरीबन ना मुम्किन होईगी, इस तों इलावा, सिर्फ श्री हर्मंदर साहेब विखे ही नहीं, बलके दुनिया पर दे गुरू करां विच शोबित, श्री गुरू ग अजेही विलखन मिसाल है, जो संसार दे होर किसे वी, अजेहे महान पावन गरंत विच नहीं पाई जा सकती, इस दे नाल नाल श्री गुरू गरंत साहेब दी पावन बाणी विच एवी एक बहुत बढ़ी विलखनता है, कि सारी बाणी नियम बद रागां विच रची गई जिस दा मौसम, पहर ते समे नाल मेल खांदे होई राग विची गायन कीता जांदा है विलखनतावां दे इस महान पृतीक, स्री हर्मंदर साहेब दे दर्शन इश्नान कर्ण वास्ते, और वाले हर शर्दालू दे रहन ले, कई सरावां बढ़ाईयां गहियां हनु अते सिखी दे मुडले सिद्धानता अनुसार, किसे दे तर्म, जात, वरण, जा रंग बारे, किसे भी तरांदा वितकरा कीते बगएर, सब नू समान समझ के लगातार, चोवी केंटे गुरू का लंगर चिकाया जानदा है अते एते हर दिन तकरीबन असी हजार तो लेके एक लख प्रेमी गुरू का लंगर चक दे हन। लंगर दी मर्यादा अनुसार संगत नाल पंगत विच बैठके लंगर चकन वाला हर प्राणी उच नीच जात पात ते चुवा चूत दे हर पेद पाउतों मुक्त हो के एक दूजे दे समान हो जानदा है आज दे इस आदनिक योग विच जिते मापेवी एक उमरतों बाद अपने बच्या नू करवेच खाली बैठा के रिजक देन तो मुनकर हो जानदे हन उते ही सारी दुनिया वेच बने होए सिखां दे हर गुरू करविखे शिरी हरमंदर सहेब दी ही तरा बिना किसे पेद पाउतों सब नू समान समझ के प्रेम अते सतकार सहत मुफ्त लंगर चकाया जानदा है इस संसार विच अजेही विलखन विशेष्टा वी शायद ही किसे होर कौम दे अजेहे महान पावन तार्मिक स्थान विखे पाई जा सके जिथे इस तरह लगातार चौवी केंटे लंगर पकाया ते चकाया जानदा हुए कर दो तरह लुश है जानदा है सिख्ञां दा ए महान पवित्रिस्थान सदियां तो सारे दुन्यावी फरकां ते पेदानू मिटाके इंसानानू एक हुजान ते एक नूही मनन्न दी रोहानी सिख्या देन दा रब्भी पेर्मास रोत रहा है जिते निरंतर स्री ग्रोगरंद सहेवदा पाठ अते शब्द की इर्तम जारी रेंदा है जो कि आपने आप विच किते भी होर ना मिलनवारी एक दुरलव लखनता है यकीनन हर गुर्षिक अते गुरू करदे शर्दालू दे मान वेच अपने अस विलखनतावा परे महान पावन स्थान विखे हर दन ने भाई जान वाली चोवी केंटे दी पावन मर्यादा बारे वेस्थार नाढ जानन दी इच्छा ता जरूर पैदा हुंदी होवेगी जिननने आप लगातार चोवी केंटे दर्बार साहे विखे हाजरी परके अपना जीवन सार्थक मनाओन लई वही गुरू दी बक्षिश प्राप्त कीती होवेगी लहाज आओ पमे पर देते ही सही अपना सारे ही रुहानिय दे परम्सरोत स्री हर्मंदर साहे विखे निभाई जानवाली चोवी केंटे दी पावन मर्यादा दे दर्शन करके अपना जीवन सफला करिए सवाब सबना दी सेवा वेच विनमर्ता सहित हाजर है सारे गुरू सहबान अते महान जपियां तपियां हठियां समेथ सारी सिख कौम नू समर्पित साड़ी ये निमानी जही खलात्मक पेट स्री हर्मंदर साहे विखे एक देन यानि प्रकाश तो प्रकाश तक परशन परशें गुरू के दनमन तुझा ले ओए सिख दक सामुली तो यासों पुर्सों जपियां तो लिए सचे पाथिशा मर्जस्प जर्मदी रखियां सर्चा पाथिशा सिशा अदे शाओ इस पास बैठियां सोहिए सबना दा दे साओ सटन सत्या पाथिशा सिशा अदे शाओ सबना दे साओ सकना स्रिवाहे गुरू साहे बजी सोरठ महला चौत्था आप्पे सेवालाईं दा प्यारा आप्पे पगत उमाहा आप्पे गोन गावाईं दा प्यारा आप्पे पगत उमाहा आप्पे गोन गावाईं दा प्यारा आप्पे शब्द उमाहा आप्पे सेवालाईं दा प्यारा आप्पे पगत उमाहा आप्पे गोन गावाईं दा प्यारा आप्पे शब्द समाहा आप्पे लेखन आप लिखारी आप्पे लेख लिखाहा मेरे मान जाप राम नाम ओ माहा अन्दन अन्द होवे बढ़ पागे ले गोर पूरे हर लाहा हर दिन अम्रत विळे इस तरहां जिमे के तुसी होने वेख्या शिरीहर मंदर साहे विखे शिरी गुरु ग्रन्थ साहेब दा प्रकाश करनो प्रन्थ ग्रन्थी सिंजी अम्रत विळे दा पहला हुक्म नामा प्रेम ते सतकार सहत संगतानू शर्वन करोंदे हन हर दिन अम्रत विळे दे इस हुक्म नामे उप्रन्थ मर्यादामसार इस तरहां रोमालियां चादरां अते फुला नाव सजावर्दी सिवा की ती जांदी है अते इस दोरान पहला तो हो रहा आसा जीरी वार्दा कीर्थन जारी रेंदा है अचो मेरे ही दे उने उने सहाई जाब उने सहाई जाब आसा जी दी वार्दे इस कीर्थन दे दोरान तक्रीबन अधिक केंटे बाद रागी सिंग, अनन्द साहब धियां पहलीयां पज़ पौडियां थे एक अंतुली पौडीदा गायन करदे हना। में जाट गुरू ना भाया वुशा याटू नहीं दो ना मधा बाद करवाई कर्यां सुद्ट गांडियां जब ढोला गाव भरी के रा मन दिनी नशाए तरह ना इत्यान दो आसाट गुरू मैं भाया ये भालन देरा कुछला अते इस उपरंद अर्दासिया सिंग अर्दास करदा है। अर्दासिया सिंग अर्दासिया सिंग अर्दासिया सिंग है। आसाजी दी वार्दा कीर्तन जारी देन्दा है अते इस दोरान संगत विच कडा परशाद वरताया जान्दा है आसाजी दी वार्दे इस कीर्तन दे पोग उपरंद दूजी अर्दास की तीजन्दी है अंगज गुर्दे मर्दास राम दासें है सहाए अरजन हार को बेंदनां सिमरों स्रीहार राए स्रीहार कृषिन के आई याए जिस ढटे साथ दुख जाए तेख बहादर समर्याए कारना उन दिया वैताए सब थाई होए सहाए दसमें पाध शाह सिरे गुरू गोविंद सिंग सहब जी सब थाई होए सहाए इस अरदास्त बाध दूजी वार हुकम नामा शर्वन करवाउन तो पहला ताब्या वेच बैठे होए ग्रंथी सिंग जी इस तरह मर्यादा अनुसार पाठ कर दे हनु इस पाठ उपरंथ ग्रंथी सिंग समेथ सारी संगत इस तरह प्रेम ते शर्दा नाल मर्यादा अनुसार शब्द गायन कर दी है अते इना शब्दा उपरंथ ग्रंथी सिंग साहिब दूजी वार हुकम नामा शर्वन करवाउन दे हनु सोरठ महला चौत्था आपे सेवा लाएं दा प्यारा आपे पगत उमाहा आपे गोण गाबाएं दा प्यारा आपे पगत उमाहा आपे गोण गाबाएं दा प्यारा आपे शब्द समाहा आपे सेवा लाएं दा प्यारा आपे लेखन आपल खारी आपे लेख लिखा हा मेरे मान जाप राम नाम ओ माहा अन्दिन अन्द होवैं बड़ पागे लेख गोर पूरे हर लाहा रहाँ अ बेखन नमा शर्वन क्राउन तुरबाद गृंति सिंघ साहिप फराश ती दूसरे सिवादार सिंघ दी मदद नार इस तरह सहजे सहजे पलकां चादरां अतिरुमालियां दी तरती वार सिवा कर दे हैं जिस दोरान संगत प्रेम शर्दा तिसतकार नार इस तरह शबत गायन कर दी है जिस दोरान संगत गायन कर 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 दो आआे लू Tayरा, आटे लूड़ा, नाटे लूा समे अलवा लूत, आटे लूत ले लूत भाइन् agility आखास, वाइन जो इए जेसु प्रंथ फेर कीर्टन शुरू हो जान्दा है एक कीर्टन देंदे बारा मजे तक जारी रेंदा है बारा मजे तक पांज कीर्टनी जथे कीर्टन कर दे हन मांदे अडी जिन सोल आखने अडी अधाट काहाणी रादू देन पर श्री हर्मंदर सहे विखे और वाले प्रेमी सजना अते संगता वास्ते अमरत वेले दे हुकम नामे दियां पहलियां दो तुकां तरीक देन अते 1403 पन्ने वाली स्री ग्रुब्रंद साहिब दी बीड़ दा पन्ना नंबर चंडा बुंगा डेवडी दे वरांडे विच सज्जे हत लगी हुई इस तक्ती उपर लेख दिता जान्दा है जित्तों संगतां सारा दिन इनना दो तुकां नू पढ़की अर्थ विचार दियां हुईयां रुहानी सेध प्राप्त कर दियां हैं हर दिन अमरत वेले तो लेके समाप्ती तक चरदालू संगतां दी आमद जारी रेंदी हैं अते सारियां संगतां स्री हर्मंदर साहब दे दर्शन शिनान करन दे नाल नाल रुहानी कीर्थन शर्वन कर दियां हुईयां दर्बार साहब अते पवित्तर सरोवर्दी परिक्रमा करके आत्मिक शान्ती प्राप्त कर दियां हैं स्रीहरमंदर साहिब दे बाहरवार चौफेरे 13 फट चोड़ा अते चाट फट लम्मा संग मरमर दा फर्श लगया होया है अते इस नू छोटी परिक्रमा कहें दे है स्रीहरमंदर साहिब दे पिछले पासे बिलकुल नाड लग में इस स्थान नो हरकी पौड़ी किया जानदा है संगता इस पावन स्थान तो सतकार सहत बड़ी शर्दा नाड अमरत जल्दा चूड़ा च्छाक के अंदूनी शुद्धी प्राप्त कर दिया है इस स्थान तो किसे भी जात, तर्म, रंग, वरण अते नसल दा इंसान बिना किसे तरांदी रोक तोक दे अमरत जल्दा चूड़ा ले सकदा है क्योंके गुरू कर दी मर्यादा अमसार हरी दे इस मंदर ते हरी की इस पौड़ी तक आउन वाड़ा हर प्राणी एक दूजे दे समान है बराबर है हर की पौड़ी बे विलकुल उपर ले पासे इस पहली मंदर उपर बने होए इस बुखारचे वेच शिरी गुरुग्रंत सहेब दी हत लिखित इस वड़े अकारवाली बीड़ दा प्रकाश है अते ये थे लगातार अखंड पाठां दी लड़ी चलती रेंदी है स्री हर्मंदर सहेब दी सब तो उपरली मंजलते बने होए इस बुखारचे वेच वी स्री गुरुग्रंत सहेब दा प्रकाश है अते ये थे वी लगातार अखंड पाठां दी लड़ी चलती रेंदी है सिरी हर्मंदर सहेब दे दर्शना वास्ते आउन ले सरोवर उपर बनेया होया एप पॉल दर्शनी डूडी तो लेकी छोटी परिक्रमा तक महान कोश अनुसार 24 फुट लम्मा अते 21 फुट चौड़ा है इस पॉल नू जंगलया राही तेन हिस्सें वेच बंड़ा गया है ताके शर्दालूआं दी जादा पीड हो जानते संगतां ते सिवादारा नू और जान वेच किसे भी तरां दी कोई परेशानी न होड़े इस दो मंजली इमारत दे विचकार ए दर्शनी द्योडी है जेसदे राही स्री हर्मंदर साहब दे दर्शना ले संगतां पोलो पर दी अंदर ओंधियां जान दियां है दर्शनी जोडी दे खबे पासे सुनेरी अक्रा वेच स्री हर्मंदर सहाविखे वर्ते एक कुदर्ती चमतकार दी कटना दा वर्णन है अते सज्जे पासे गुर्बानी दे पावन शबद उक्रे वय हन दर्शनी जोडी वाडी इस इमारत वेच बढ़या होया एक कमरा फ्राश दा कमरा कहलोंदा है फ्राश जोके स्री हर्मंदर सहाविखे होन वाडी तकरीबन हर सेवा समाल दे दोरान निगरानी रखन दी जिम्मेदारी निबहुदा है फ्राश दे इस कमरे विच स्री गुरू गरंट सहेब दी सवारी लई एस सुनेरी पालकी तुँ अलावा चादरां, रुमालियां ते चन्दोयां समेत सजावट दा सारा समान संभाल के रख्या जानदा है इस कमरे दी उपरली मंजिल विच तोशा खाना है जिस विच जलौ दा बेहद कीम्ती सारा समान सुरख्यत रेंदा है दर्शनी जोडी दी इस इमारत दे नाल ही एक बेरी दा दराख्त है जिस नू इलाइची वर गे बेर लगण कारण स्री गुरु अर्जन देव जी ने इस दा नाम लाची बे रख देता सी इस बेरी हेट बैटके स्री गुरु अर्जन देव जी सरोवर दी कार सेवा करवाया करदे सन। दर्बार साहिब रिखे शराब नोशी करके पेशेवर औरतां तो नाच नचवारे हासी इस लाची बेर दे नाल लगदे इस गुंबद वाले छोटे गुर्दवारे विच होन अखंड पाठां दी लड़ी चल दी रेंदी है स्री हरमंदर साहिब दी दर्चनी जोडी दे सामने ही स्री अकालतक्त साहिब सिशोबिथान स्री गुरू हरगोबिन साहिब ने हाड़ दे पंजमे दिन एतवार नू स्री अकालतक्त साहिब दी नीदी पहली एट आपने हत्ती रखी सी गुरू साहिब दे करकमला नाल रखी गई नीदी पहली एट तो बाद किसे राजने नहीं सगो बाबा बुड़ा जी ते पाई गुर्दा जी हुना नहीं स्री अकालतक्त साहिब दे पक्के थड़े नू आप अपने हत्ती मुकमल कीता सी स्री गुरू हर्गोबिन जी नू उना दी हिदायत मुताबक बाबा बुड़ा जी ने तख्त नशीनी दा तिलक अते मेरी पीरी दियां दो कृपाना वी इसे थड़े उपर हाड़ दी दस्वी तरीक नू पहनाईयां सन्द गुरू हर्गोबिन साहिब दे समेदा उसारया होया स्री अकाल तक्त साहिब नाम दा ए थड़ा अजवी अपने पहले रूप विच गायम है जो सिख कौम दा पहला तक्त है स्री गुरू हर्गोबिन साहिब इस स्थान तेश शोवी थोया कर दे सन्द जित्थे आज कल इस सुनेरी बंगले विच शैष्टर सजाये जान्दे हन्द स्री अकाल तक्त साहिब इखे हर दिन गुरू कर दी संपूरन मर्यादा निवाई जान्दी है अतिसमाप्ती विळे संगतानु महापुर्शां दे इना महान शैष्टरां दे दर्शन भी कराये जान्दे हन्द ये बहुत तेज मार कर्णवन शैष्टर है ये छोटा करपान मेरी पीदे मालक सहेब शिर्गुहर्गुमसाइब जीदा है ये सनाई दहते वाड़ा कटार पंथदे वाली सहेब शिर्गुर्गोव सिंह माराईदा है ये तेगा जिश्दा दूसार नाम खटक है पाई शैदार अकाली बाबा फुला सिंह शहेदा है ये तीरा ना जोड़ा पंथदे वाली सहेब शिर्गुगोव सिंह माराईदा है ये ना तीरा नाल सोना लगा होया है जो जखमी दे मरहम पट्टी अते चलाने कर जानवाले दे कफन वचों काम आजाया करदा सी स्री अकाल तक साहिब तो थोड़ा जहा एक पासे नों पिछां हाटके एक गुर्द्वारा थड़ा साहिब हन इस स्थान ते स्री गुरु तेग बहादर साहिब हरमंदर साहिब एक पदार्म समय आण के विराजमान होय सन अकाल तक साहिब दे पिछले पासे ए स्थान महान शहीद बाबा गुर्बक सिंग जी दी याद नू समर्पित है बाबा जी ने हरमंदर साहिब दी पवितरता नू बरकरार रखन लई सिर्फ ती सिंगा दी अगवाई कर दे वयां अबदाली दी ती हजार दी फोजडा डट के मुकाबला करनू परंथ अपनी शहादत दी सी सरोवर्दी परिकर्मा दी उत्री बाही वेच ए एक बहुत ही बेर्द बेरीदा दरख्त है जिसनू बेर बाबा बुड़ा जी आख दे हन इस बेरी हेट बैटके बाबा बुड़ा जी सरोवर दी कार सेवा अते श्री हर्मंदर साहब दी उसारी समय सारे परबंद दी निगरानी करया कर दे सन कहा जान्दा है कि इसे बेरी हेट बाबा बुड़ा जी संगता नू कार सेवा ले लोडी दे आउजार वगरा वंडन तो इलावा शाम नू राजां ते मजदूरा नू उना दा मेहंताना मी वंडिया कर दे सन बेरी दा ए दरख्त लगपग 400 साल पुराणा है अते इस दरख्त दे बहुत जादा बेर्द होन करके इस नू डिगण तो बचाउन लई लोहे दे गाडरा ते पत्रया नाड सहारा दिता गया है इस बेरी दे नाड ही संगमरमर दे इस पत्थर उपर संखेप विच इस बेरी दे इतिहास दे नाल नाल बाबा बुड़ा जी दे जीवन दा कोज ब्योरा उक्रिया होया है स्री अमरित्सर सरोवर दी पूर्वी बाही दे वड़े पौड उपर ए एक होर बेरी दा दरख्त है इस स्थान ते पटी दे राजे दुनी चन्दी बेटी बीबी रजनी दा कोडी पिंगला पती विसाखी वाले देन इस बेरी हेट सरोवर विच इशनान करके निरोग हो गया सी जिस करके स्री गुरु रामदा जी ने इस बेरी दा नाम दुख पजनी बेरी रख देता सी इस बेरी दे थले ए एक काट है ये तो ही स्री गुरु रामदा जी ने सरोवर दी कार सेवा शुरू कीती सी इस बेरी दे नाल ही इस दूसरी बेरी हेट एक थड़ा होंदा सी जिस उपर पहला गुरु रामदा जी अति बाद वेच गुरु अर्जन देव जी बैड़ दे रहे सन इस थड़े वाले स्थान ते ही पाई जसा सिंग गरंथी अते पाई पाग सिंग जी ने इस बुंगे दा निर्मान करवाया सी जिस विच होंद दो स्थाना ते स्री गुरु गरंद साहिब दा प्रकाश कीता जानदा है अते अखंड पाथा दियां लड़ियां चल दियां रेंदियां हन इस इस्थान नों होन गुर्द्वारा स्री दुख पंजनी बेर साहिब दे नाम नाड जाने जानदा है स्री हर्मंदर साहिब दे पिछले पासे अते हरकी पौडी दे सामने सरोवर्दी पूर्वी बाही उपर गुर्द्वारा बेर दुख पंजनी साहिब दे दखनवल अर्जन देवजी इस थड़े वाले स्थान थे बैठा कर देशन. गुवेन वालतों गुरु बानी दियाँ पोथीयां ले आके स्री गुरु अरजन देवजी ने इसे स्थान थे स्थापित कितियां सन. एते ही बैठके गुरु साहिव संगतानू उपदेश देन्तों इलावा सारी रात कीर्तन करया करदेशन अते दिन विच कार सेवा दी निगरानी रख्या करदेशन इस थड़े दे दक्खन वाले पासे नाल लगदे इस काटनू 68 काट कहिंदे हन महान कोशंसार इस स्थान थे स्री गुरु अर्जन देवजी ने 68 तीरत जहां साद उपग तरह शबद रामकली रागवेच उचर्या सी अते एते ही स्रीगुरु नानक देवजी, स्रीगुरु अंगत देवजी, स्रीगुरु अमर्दाजी अते स्रीगुरु रामदाजी ने चर्म पायसन सरोवर्दी परिक्रमा विखे ए स्थान महान शहीद बाबा दीप सेंजी दी याद नू समर्पित है जिनाने स्री हर्मंदर साहिदी पवितरता नू बरकरार रखन लई, दोश्मना नाल जंग लड़े होया रावयची शीश कट जान दे बावजूद आपने बचन मुताबक धरबार साहिप पहुंचन तो बाद ही आपनी बे मिसाल शहादत देती सी स्री हर्मंदर साहिब दे दर्शन इश्नान ले औन वालियां संगता वास्ते सरोवर्दी परिकर्मा दे चोहां कोन्या वेच शिरोमणी गुर्द्वारा प्रवंदक कमेटी वनों ए चार सुन्दर छबीला बढाया गया हन जिनना तो शीतल जल पीके संगता अपनी प्यास बजोंदिया हन अतेश्य दालू माईयां बीबियां इस तरह जूठे बर्तन मांज के संगत दी सेवा दा लाप प्राप्त कर दिया हन सरोवर्दी परिक्रमा वेच दाखल होन वाले रस्तियां उपर ए च्वच्ची बनाए गये हन जिनना वेच अपने चर्ण तो के संगता इस महान पवित्र स्थान दे दर्शन कर लई वड़ी परिक्रमा वेच दाखल होन दिया हन इस तरह हर दिन हर तर्म, जात, रंग, वरण अते वर्गदियां संगतां सिरी हर्मंदर साहिब दे दर्शन कर लई ओंदियां रेंदियां अते गुरु कर दि मर्यादा अनुसार सबनू सुमान जानके इस महान पवित्र स्थान दे दर्शन करंदा सुपाग प्रदान कीता जांदा है स्री हर्मंदर साहिब विके हर दन सुबा दूसरी वार हुकम नामा शर्वन करौन तो बाद जो कीर्थन रंभ होंदा है ओ पंज कीतनी जथ्यां दे जरी दुपहर बारा वजे तक जारी रंदा है तुद दिखांगे अर्दास हमारी तुद दांगे अर्दास हमारी तुद दिखांगे अर्दास हमारी क्यारन तम अर्देन इत ध्याराओ प्रवन सुमत जित पीद मुदाहू कीरतन दी इस समापती तुभाद अरदासिया सिंग ती जी अरदास करदा है इस तीजी अरदास उपरंथ अगले रागी जथेदा कीरतन रंभ हो जान्दा है अते कडा परशाद वरताया जान्दा है करद अगले जान्दान जान्दा अतौत वरताया जान्दा जान्दाव जान्दान जान्दा है और जोटे अपन्दा, माने माने खूंतरी, तिरा परवासा, तिल साथे अंगे तुने, तिल साथे अंगे तुने, तुर जानों का जा, इस तरह बारा वजे तुलैकी, तिन वजे तक, तिन रागी जथे की तन करते हम। कि मान ओन्दाः ओन्दाट जोटो कंप मास्राः सतार गीला, ठाल प्यारा, सतार गीला, ठाल प्यारा, ए मिलना पासदा, तेन वजे आरती देशबत, जगन में ठाल दा कीर्थन भुन्दा है अते आरती दे शबत दे संपूरन हो जान तो बाद, मरियादा अंसार अर्दासिया सिंग चौथी अर्दास करदा है एक वुंकार वाहे गुरुजी की फत है, शिरी पगोती जी साहाए, वार शिरी पगोती जी की पात शाही दस्वी, प्रिथम पगोती सिमर काय गुरुनान का लहीं ते आए, ते रंगत गुर्ते अमर्दास रामदास है उन्साहाए, अर्जन हर गो बिंदनू सिमराओं सिरी हर राए, सिरी हर क्रिष्ण ते आईये, जे जिठ्था है सब दुख जाए, तेग बहातर सिमर्याए, कार्णावन देया वैता है, सब थाएं होएं साहाए, दसवें पात्षा शिरी गुरू गोबिन सिंग सहब जी सब थाई होएं साहाए, दसवें पात्षा यां दी जोट शिरी गुरू गरंत सहब जी दे पाठ दीदार दाते आंतर के बोलो जी, इस चौती अर्दास उपरंद फेर कीरतन शुरू हो जानदा है, देन शिपन तक सरदियें वेच दोग अते गर्मियें वेच तेन चौकियां की इतन कर दिया हम, जिस दूडा के जिस दूग ना किया, जिस दूग ना किया, जिस दूग ना किया, दूग ना किया, जिस दूग ना किया, जिस दूग ना किया, ना पाल वादा बirkश बोरह माना हुआ कि बदीन माना कि एक करकुत बदीन कि नहीं एक फाना है इड़िशाने कुरने कि नुपाना है इड़िशाने कुरने कि नुपाना इस तरह रागी सिंगातों रोहानी कीर्टमू शर्वन कर दे हुई प्रेमी संगतां हर पल निहाल हुदियां रह दिया हन। अब रिर्दाम कुर्ण होँगते डिर्दाम को अब गर्ण लेखने से विक शाहिप למOY कभन ऑप वो इवक शाहिप मर आइखने बढदो game दूहिए को शाहिप अब बढ़ल ​ wandering прир avete दूहहाने maeन दूहए वक शाहिप है बढ़ल पहुरिना हो तू एको साहिप पहुरिना हो देन चिपन तो बाद सोदर दी चौकी दे आंत वेच रागी सेंग जोग जोग पागत उपाया चांद दे चार तुका बान दा कीर्थन कर दे हन। अते इस तरह मर्यादा अनुसार वाकी दे शब्दां दे संतूरन हों तो बाद स्री ग्रु ग्रंथ साहिब दी ताब्या विच बैठे होए ग्रंथी सिंग जी जान मुक ग्रंथी सिंग साहिब आसा महला पहला सुन वड्डा आखे सब कोई शब्दा पाठ करना अरंब कर दे हन। शुन वड्डा आखे सब कोई ते बड़ बड़ा दिन्था भोई कि मुस्ताए मा कहिया जाए कहने वाले तेरे रहे समाए अते इस तरह सिक मर्यादा वेच परवानत सोदर दा बाकी दा रहेंदा सारा पाठ कर दे हन। स्रीहरमंदर साहे विखे बिजली दा प्रवंध हो जान तो बाद हों क्योदी इस जोतनों हर दन रेरस दे पाठ तो पहला जगा देता जानदा है अते सुबा आसा जीदी वार दे पोग उपरंद ठंडी कर दिता जानदा है। सोदर दे इस पाठ दे संपूरन हो जान तो बाद अरदासिया सेंग पंजमा अरदासा करदा है। वार स्री पगाउती जी की पात शाई दस्व में रथां पगाउती समर का गुरुनान कलें ते आए। फिर अंगद गुर्ते मुर्दास राम दास महीं सहाए। अरजन हर को बैंतनां सिमरां स्रीहार राए। स्रीहार कृषन खे आई आई जस डिछत्ढ़स अभ दुख जाए। ये जाई तेक्भादर समर शमराय कारणों नढडी आवेताएं। स्ब ठाई होएं सहाए। स्रीव पात शाग स्री गुरु गोबिन्द सिंग सहभ गी स्ब ठाई होएं सहाए। दसां पात शेयां दी जोट, स्रे ग्रोग रंद सहब जी देपा, दीदार दाते हां तरके बोलू। इस परदा सुपरंद हर देन दी मरियाद आमसार इस तरह हुकम नामा शर्वन करवाया जांदा है। जान्तुद पावंदा अनंदपया सुगपया मिल गुरु गुबिंदा सब्वे काज सुवारिय जान्तुद पावंदा सुपहो टलगुर सेवी है कहने ससाज सुवारिय घर संपर्श्य गुरु के जनम मरन दुक्ताई ओ ऐसे दुतक सामदी गुर्यासों कुर्सों जक्ति है कुझटे सक्चे पातिशा मरन जनम दीधक्ति है साजन सच्चा पातिशा सिर्शा अवेशा हो इस पास बैठे आंसोरी है समना दावेशा हो सतना स्रिवाहे गुरु साहे वजे तनास्रे महल पंजवां सगल मनुरत प्रावते पाए कंठलाए बूर राखे सगल मनुरत प्रावते पाए कंठलाए बूर राखे संसार सागर मह जलना दिने किनायना दुत्तर पाखे जिन कै मान सच्चा विष्वास पेख पेख स्वाम्मी की सुभा आन्द सदा उलास रहाव इस हुकम नामे उपरंद स्री गुरु ग्रंद साहब दे सुरूप में हुकम नामा लैन तो पहला दी तरह ही सजा दिता जान्दा है इस दौरान रागी सिंग ते सारी संगत मिल की आरती दे शबद पढ़ दे हम शर्यास पाने किर पातु मरीकार दैनांगे उसा प्रतोडे मैकार शर्यास पाने किर पातु मरीकार दैनांगे उसा तो दोड़ दाखानियों पोरेडा सड़ दौर को जाडिके लेओ तुवारो द्वार भाएग एकी लादियास कूवित दास कुवार इस उपरंद फुला दी सजावट नू बदल के नवे ते ताजे फुला नाव फेर सजावट कर दिती जान्दी है आरती दे इना शब्दा तो बाद अरदासिया सिंग बहुत ही संखेफ विच शब्द चौंकी आरती जी दी अरदास करदा है अते इस दोरान बागी दी सारी संगत बैठी रहंदि है इस अरदास के बाद हर द्दी मर्याद अमसार रागी संग अते संगत मिल के इस तरह शब्द गायन कर दे हैं जेसुपरंद फेर कीर्तन शुरू हो जानदा है अते इस चौकी नो आरती जी दी चौकी केंदे हैं आरती दी ति परीज दे में बाइड़ान बाबा बुड़ा जी वलों चलाई हुई इस चौकी सरी हर्मंदर साहे पॉंच दी है तकरीबन 15 मिनट ले अंदरला कीरतन बंद हो जानदा है ए चौकी शबद पढ़ दी हुई सिरी हरमंदर साहब दी परिक्रमा कर दी है परिक्रमा करकी मरियादा अनुसार कडा परशाद नूपोग लगवाँ ते वर्तौन तो बाद इस चौकी दा अरदासिया सिंग सिरी हरमंदर साहब दे द्वार दे सामने बारवार खड़ा होके अरदास करदा है इस अरदास तो बाद ए चौकी वापस चले जानदी है जैसो परंद श्री हरमंदर साहब एके केर्तम फेर शुरू हो जानदा है आरते दिया चौकी तो बाद केर्तन दी चौकी बदल दी है हाँ कुर्बाने जाओ दिर्वाना हाँ कुर्बाने जाओ हाँ कुर्बाने जाओ हिलाते लैन जो की राना अटेस अगली चौकी नो केर्तन सोहले दी चौकी केंदे हन हाँ कुर्बाने जाओ दिना के लैन जो तेरा ना हो लैन जो तेरा ना हो तिना के हो हाँ साथ कुर्बाने जाओ हाँ साथ कुर्बाने जाओ हाँ कुर्बाने जाओ दिना के लैन जो तेरा ना हो लैन जो तेरा ना हो हाँ कुर्बाने जाओ दिना के लैन जो तेरा ना हो समापती दा हुकम ना मा लैन तो कुछ समा पहला फराश ते एक सिवादार सजे हुए इन अ फुलानों इस तरह हटोना शुरू कर दिल्दे हां तेस्रावन पहले सोभनीक है मेरी जिंगड़िये हार कीरतन सुने हार तेरे रा हार कीरतन सुने हार तेरे रा अते फेर ग्रंती सिंग जा मुक ग्रंती सिंग जीरी मदद नाड़ शिरी गुरू ग्रंत साहिव उप्रों एक एक करके सतकार सहत रुमाले उतारं तो बाद उन अदियां तहां लगा की रुमाले वाली पेटी वेच रखना शुरू कर दिल्दे हां हर तक के दे रांद नहें हर तक के दे हर तक के दे हर तक के दे रांद तरस जा कंतन में नेरी जिंक ड़िये हूं अते इस तरह अंतला रुमाला उतारन तो बाद कीरतन बंध हो जानदा है अते ग्रंती सिंग दे नाल नाल सारी संगतवी मरियादा अमसार इस तरह शवत गयन कर दी है रास अपुश अपुश ना शुका उठाव ने गुशे भी आए हैं से जुआए तरह सकतव पार से आए बुरू कैजन मरन दुखदार ओए सिपत का संदिक अते इस शबत गायन उपरंद ग्रंती सिंग जा मोक ग्रंती सिंग जी इस तरह हुकम नामा शर्वन करवां देहन जुरुजी तनासरे महला पंजमा त्रिपत पही साच पूजन खाया मानतान रसना नाम ते आया त्रिपत पही साच पूजन खाया मानतान रसना नाम ते आया जी मना हर जी मना जी मना हर जप साथ संग राह इस हुकम नामत उबाद स्री गुरु ग्रंथ साहब्दा इस तरह हर देंदी मर्यादा अमसार सुखासन करवाया जानदा है जिस वच फराश ते सेवादार वी अपना सहीयोग धिंदे हन इस दोरान ग्रंथी सिंग जी सुहला साहब्दा संपूरन पाठ कर दे हन दुख लगए ना पाई साथ गोरे पूरा पीटे आजन बंत बनाई राम नाम आउख दिया एक काल वलाई रहाओं राख लिये तन रखन हासा ब्याद मिटाई कौना ने किर्पा पही प्रपही सहाई सोहला राग गवड़ी देव की महला पहला एक ओमकार सतगुर परसाद जय कर कीरते आखिया करते का हुए बीचार तित कर गाव हो सोहला सिवर्याव सिर्जनहार तुम गाव हो मेरे निर्पाव का सोहला अवारी जित सोहला सदा सुख होए रहाओं सुखासन उपरंथ रागी सेंग समाप्ती दी पड़ी लोंदे हन। इस दोरान स्री गुरु ग्रंथ साहब दी सवारी लें फराश दी निगरानी वच प्रेमी संता पाल की लेके स्री हर्मंदर साहब लें रवाना हो जान दिया हम। समाप्ती दी पड़ी उपरंथ गुरु साहब दी सवारी चलंदा छेमा अरदासा की ता जानदा है। इस प्छेमे अरदासेत बाद ग्रंथी संग इस तरह बड़े सतकार नाड श्री गुरु ग्रंथ साहब नू उन्नाद दी सवारी लें प्रेमी प्रेमी अरदासेत बाद ग्रंथी संग् पॉची होई पालकी तक लेके जान दे हन। अते फेर इस तरह सुनेरी पालकी वेच श्री गुरु ग्रंथ साहब दी सवारी कोठा साहब लें रवाना हो जान दी है। गुरु साहब दी पालकी दे रवाना हो जान दो बाद श्री हर्मंदर साहब एके फुराशा ने निगरानी वेच प्रेमी सजन इस तरह बड़े सतकार नाज सफाई दी सेवा दी त्यारी अरंब कर दे हन। इस दोरान ग्रंती सिंग ते गुरु कर दे सेवा दारा समेथ प्रेमी संगता वारी वारी गुरु साहब दी पालकी नो मोड़ा देंदा सुपाग प्राप्त कर दिया हो यां दर्चनी द्योडी तक आप पॉंच दिया हन। इस तरह शिर्दालुआ थे सेवकांदे मोड़्यां थे चुक्की होई गुरु साहब दी पालकी जिवें ही दर्चनी द्योडी तो बाहर आउंदी है उससे विड़े शिरी अकाल तक्त साहब लिखे नगारा वजना शुरू हो जानदा है। हर रोज दी मर्यादा अमसार पालकी दे द्योडी तो बाहर आजान तो बाद किवाड बंद कर देते जान दे हैं। पालकी दे शिरी अकाल तक साहिब दे सामने पहुंचन तो बाद ग्रंती सिंग सतकार सहत गुरु साहिब दे सुरूपनों आपने शीष्ट लेके संक्ता समेत कोठा साहिवा लवद्धे हैं मरियादा अमसार श्री गुरु ग्रंत साहिब दे कोटा साहिब पहुंचन दे नाड ही श्री अकाल तक साहिव इखे नगारा वजना बंद हो जानदा है पोटा साहिब इखे पहुंचन दो बाद ग्रंती सिंग श्री गुरु ग्रंत साहिब नो पलंते सजा की संखेप अर्दास करनो परंद गुरु साहिब नो मत्था टेक की बाहर आजान दे हन इदर श्री हर्मंदर साहिव इकी फराश्टे प्रेमी सजन अर्दास करनो परंद बड़ी शर्दा ते सतकार नाड़ु सफाइद गुरु साहिब नो पलंत गुरु साहिब नो पलंता है सिवा अरंब कर दे हन सिवा पूरी हो जान तो बाद सिवा दी समाप्ती अर्दास की ती जान दी है अर्दास्तो बाद सारे प्रेमी सजन प्रशाद लेके बाहर चले जान दे हम जैस्तो बाद अगली इश्नान दी सेवा लें मौसम मुताबक तकरीबन साड़े बारा वजे जा एक वजे अमरत्तारी पूरण सिखांदा जथा चोबदार नो अपने पास विखा की सिरी हर्मंदर सहेब दे अंदर दाखिल होंदा है गुरु कर दी मर्यादा अमसार इश्नान दी एस सिवा दा सुपाग सिर्फ अमरत्तारी पूरण सेखी प्राप्त कर सकदे हन इश्नान दी सिवा अरंब करन तो पहला फराश्टे सारे अमरत्तारी फ्रेमी सेंग अर्दास कर दे हन इस अर्दास उप्रंथ सब्तो पहला जंगले दे अंदर वाले पावन स्थान नू दोद नाल इश्नान करवाया जान्दा है अते फेर अमरित जल नाल इश्नान करवाउंटों बाद शिरी हर्मंदर साहब दे बाकी दे अंदर ले हिस्से दा इश्नान करवाया जान्दा है आते फराश, मर्यादा अनुसार, अमर्त जलनार, इश्नान करवाउंदे रहंदे हन। इश्नाम दी इस सेवा दे संपूरन हो जानतों बाद इस तरह सुकाई दी सेवा की तीजान्दी है। अते सुकाई दी इस सेवा दे मुकमल हो जानतों बाद मर्यादा अनुसार, विश्याई दी सेवा की तीजान्दी है। विश्याई दी सेवा पूरी हो जानतों बाद फराश प्रेमी सिंगा समेथ इश्नान ते विश्याई दी सेवा दी संपूर्णता अते कड़ा परशादी अर्दास करदा है। अर्दा सुपरंथ सेवा करन्वाले सारे प्रेमी सेंग प्रेम सहित इकठे शबद पढ़ दे हन। अते कड़ा परशाद बरताया जानदा है। इस दोरान दर्शनी द्योडी दे किवाड खुलन दे समे तो पहला है प्रेमी संगता द्योडी अगे आ बैठती हैं। अते बड़ी शर्दा नाड किवाड खुलन दी उडी कर दिया हुएं। सुख्मनी साहिव दा पाठ कर्म तो बाद प्रेम सहित जोटियां वेच शबद गायन कर दिया है। जदों के एदर शरी हर्मंदर साहिव इखे मर्यादा अमसार समेश से टेन पैरे दी चौकीदा कीर्तन अरंब हो जांदा है। गुर्पर साहगार अमरत पील्याद गुर्पर साहगार अमरत पील्याद जोजाद जांग की वाट ना पाया। टेन पैरे दी एदर चौकीदा कीर्तन दोरान मौसम मुताबक अमरत पील्यादे निर्दारित समेटे किवाड खोल दिते जांदे हम। अते संगता अंदर ले दर्शना दी खुशी वेच सत नाव वहगरूदा जाप कर दिया हुएं स्री हर्मंदर साहब पहुंच दिया है। संत बाबा शाम संजी दी शुरू किती हुई एक तिन पैरे दीचों की हर दिन एक केंटा कीर्तन कर दी है। तिन पैरे दी चोंकी उपरंत नवा रागी जथा आकी सुरी आसाजी दी वार्दा कीर्तन अरंब करदा है। किती हुएं तुल बुल जाया, दुख पिन से सुख पाया, क्या कुपी शर्ण सगल जहराते, दुख पिन से सुख पाया, आसा जीदु वार्दे इस कीर्तन दे शुरू होन तो तकरीबन एक केंटा बाद, अति कुठा सहब तो, स्री गुरु ग्रंत सहब दी सवारी चलन तो, कुझ समा पहला प्रेमी सिंग गुरु सहब दी सवारी लई एस सुनेरी पालकी नू बाहर लेाके, फराश दी निगरानी वेच शबत पाठ कर दे हुए इस तरह सजाउदे हन। पालकी दी सजावट पूरी हो जानतु बाद, प्रेमी संगतां पालकी नू स्री अकाल तक्त साहब दे सामने ले ओंदिया हन। अटे इस तरह सारी संगत खड़ी हो की गुरु सहब दे दर्शना दी तांग विच बड़ी शर्दा नाल सत नाम वह गुरुदा जाप कर दी है। समय सेर सिरी हरमंदर साहब दे गरंती सिंग जी कोटा साहब पहुँच दे हन। जित्ते के शिरी अकाल तक साहब दे गरंती सिंग जां मुक गरंती सिंग साहब पहला तो ही सिरी गरु गरंत साहब दे शुरूप दी त्यारी कर चुके हुँदे हन। ग्रंती सिंग दे कोटा साहिब पोंचन दे नाल ही मर्यादा अनुसार शिरी अकाल तक्त साहिव विखी नगारा वजना शुरू हो जादा है श्री हर्मंदर साहब दे ग्रंती सिंग जा मुक्रंती सिंग जी हर दिन दी मर्यादा अमसार कोटा साहवी के पहुँचन तो बाद पहला इस तरह श्री गुरू ग्रंत साहब दी परिक्रमा करकी संखी अर्दास कर दे हम अते फेर स्री गुरू ग्रंत साहब नो अपने शीष दे रखवा के बाहर उडीक रही पालकी वल रवाना हो जान्दे हन इस दोरान दो चोबदार चांदी दियां दो चोबां लेकी अगी अगी चल दे हन अते चौर बरदार गुरू साहब ते चौर करदा होया पिछे पिछे तुर्दा है पालकी कोल पहुचन तो बात ग्रंती संग फराश अते चौर बरदार तिन्ने ही बड़े सतकार नार्ग सिरी ग्रू ग्रंत साहब नो पालकी वेट शेशोबित कर दे हन अते फिर पालकी गुरू साहब धा पावन सुरूप लैकी सिरी हर्मंदर साहब वल रवाना हो जांदी है प्रेमी सज्जिण वारी वारी पालकी नो मोडा देंदी सिवादा सुफाग प्राप्त करदे हुई दर्शनी डूडी वल वदे हन अते पालकी दे दर्शनी जोडी वेच दाकल होन तो बाद नगारा वजना बंद हो जानदा है इस तरह पॉल दे उपर दी हुंदी हुई पालकी स्री हर्मंदर सहाब दे द्वार कोल पहुंच की रुक जानदी है ग्रंती सिंसाहब थराश्ते चौर बरदार दी मददना सतकार सहथ स्री गुरु ग्रंत सहेब नो आपने शीशते रखवा के स्री हर्मंदर सहाब इखे प्रवेश कर दे हन अते इस तरह मर्यादा अमसार गुरु सहेब दे सरूपनू मंजी सहेब ते सशोवित करंतु बाद संगता नो फते बुला की ग्रंती सिंजी गुरु सहेब दी ताब्या विच बैठ जानदे हन ते इस दोरान सवये पढ़नवाडे प्रेमी सजन एक एक करके सवये पढ़ने शुरू कर दे हन जिस दोरान सिरीगुरु गरंत सहेब दे प्रकाश दी ट्यारी अरंब हो जानदी है जिस विच फराश ते चौर बरदार दोनों ही ग्रंती सिंग दी मदद कर दे हन इस तरह वक वक प्रेमी सजन दे सवये पढ़न दे दोरान ग्रंती सिंग बहुती सतकार नाड मर्यादा ते विदी अनुसार स्रीगुरु गरंत सहेब दे प्रकाश दी त्यारी कर दे होए चादरा अते रुमाल्यानू इस तरह इतरवेज पिजे होए रून दे फंबे राह सहेजे सहेजे इतरवी लगोंडे रेंदे हन। जोत सब सुख इत उत तुम बंच्वों। गुरु समराथ गय करिया त्रोगत समत समारन काओ। तुन धरम धुजा है रंत सदा अगपुंज तरंग निवारन काओ। भगराजन जान कही जिये साच सोया औरत जोनाम चारन काओ। हर नाम गोहित बडो कल मैं अब साधर पाई उदार काओ। आपे जल आपे जल ठमना आपे किया कट-कट वसा। आपे नर आपे बुर नारी आपे जारा भी पसा। बुर्मुक संगत स्खबे प्रिचारो। सवये संपूरन होंटे नार ही प्रकाश्दा समा होंटे सारी संगत प्रेम ते शर्दा नार शबत गायन कर दी है। अपने अब बुर्मुक परे एक बुननाई अमरत साड़ दिखे लिखताई माया होंट प्रकाश्दा रास्योंग। जिस दोरान हर दन अमरत विले स्री हर्मंदर साहिब इखे स्री गुरुब्रंच साहिब दा इस तरह प्रकाश कर दिता जानदा है। जिस दोरान हर दन अमरत विले स्री गुरुड दन अमरत दन दन अमरत विले स्री गुरुड़। अते प्रकाश उप्रंत मर्यादा अंसार ग्रंथी संजी प्रेमी संगतानू हुकुम नामा शर्वन करवाँ देहन। श्रिवाहि गुरू साहिवजी तनाश्री महाला पहला आरती एक उवंकार सद्गुर प्रसाद गगन मैपाल रग चंद दीपत बने तारिका मंदल यनक मोते। तूप मल याणलो पवन चवरो करे। सगल बन राय पूलंत जोते। गगन मैपाल रग चंद दीपत बने। तारिका मंदल यनक मोते। तूप मल याणलो पवन चवरो करे। सगल बन राय पूलंत जोते। कैसी आरती होए। पवखंडना तेरी आरती। अनहता सबद भालंत पेरी रहा। अम्रत विले दे इस हुकम नामे तो बाद। रोहानिय दे इस परम स्रोत विखे। पावन रब्बी बाणी दियां रोहानी तरंगा। सारे वाता वरन्नों अम्रत बाणी दे अलोकिक रस नाल निरंतर अम्रत मै बणाओं दियां रेंदियां। सत नाम वाहे गुरू। सत नाम वाहे गुरू। सत नाम सिरे वाहे गुरू। सत नाम सिरे वाहे गुरू। वाहे गुरू। सत नाम सिरे वाहे गुरू। सत नाम सिरे वाहे गुरू। वाहे गुरू। वाहे गुरू। वाहे गुरू, वाहे गुरू। सत नाम सिरे वाहे गुरू। सत नाम सिरे वाहे गुरू। सत नाम सत नाम जी। सत नाम सिरे वाहे गुरू। सत नाम सिरे वाहे गुरू। सत नाम सिरी वाहे गुरू सत नाम सत नाम जी वाहे गुरू वाहे गुरू सत नाम सत नाम जी वाहे गुरू वाहे गुरू सत नाम सिरी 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 वाहे गुरू सत नाम जी वाहे गुरू सत नाम सत नाम वाहे गुरू सत नाम सत नाम वाहे गुरू सत नाम सत नाम मंगल धिलोन चैनल एक ऐसा चैनल जो आपका जीवन बदल सकता है जैसे अब तक बहुतों का जीवन बदल चुका है मंगल धिलोन चैनल